हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, मैं राजकुमारी, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। और फ्रेंड्स, आप लोग भी ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ फ़िलहाल। और मैं एक दिन के लिए कोटा गई थी तो कोटा से मैं काफ़ी सारे प्लांट लेके आई हूँ। तो कल मैंने बारिश में सारे पौधे लगा दिए थे, क्योंकि फ्रेंड्स मेरे पास में अभी फ़िलहाल कोई रहता नहीं है मतलब कोई आ जाता है तो मेरी वीडियो बना देते हैं, नहीं तो मैं उस टाइम शूट नहीं कर पाती। तो कल दिन भर बारिश थी और आज रात को भी बारिश है तो मैंने बारिश में लगा दिया। और क्या क्या लेके आई हूँ मैं तो आपको पूरा, पूरे वीडियो बने रहना और चैनल पर पहली बार तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, जिससे मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो सबसे पहले दिखाती हूँ। ये फ्रेंड्स, सबसे पहले तो मैं आपको मोसरो दिखा देती हूँ जो वाइट कलर के हैं। ये वाली मेरे पास कलर नहीं था और ये देखिए कल है ना फ्लावर खिले थे, पर बारिश की वजह से है ना जो ये सारे है ना जो ख़राब हो चुके हैं, तो ख़राब फ्लावरों को मैं हटा देती हूँ तुरंत। नंबर एक। दूसरा है, मैं चंपा की कटिंग लेकर आई थी, तो ये देखिए वहाँ पर काफ़ी घनी हो रही थी, तो मैं कटिंग ला के मैंने लगा दी है और इसके साथ मैंने एलोवेरा लगाया है ताकि ये कटिंग जल्दी से लग जाए। और एक कलर लेके आई हूँ मैं ये वाला जो है गाजरी वाला, और ये देखिए ये यहाँ लगा दिया, काफ़ी सारी फैल जाएगी। और तीसरा नंबर पर लेके आई हूँ मैं फ्रेंड्स, ये क्या बोलते हैं, अपराजिता, तो मैंने इसको मिट्टी में लगा दिया है, ये देखिए। और इसमें है ना जो ब्लू कलर के फ्लावर आते हैं, और ये देखिए आ रहा है, कली बन रही है, तो ये हो गया। तो शमी की कटिंग में लेकर आ, आ गई हूँ और उसको मैंने एलोवेरा की जो पत्ती होती है उसके काट के अंदर, उसके अंदर दो कटिंग, तो दो कटिंग मैंने लगाई है। और बारिश में हंड्रेड परसेंट है फ्रेंड्स लग जाती है, तब बेलपत्र की कटिंग लग सकती है। तो इसकी क्या है, मैंने बहुत मतलब बिना मेहनत के ये तो क्या है, उसमें एलोवेरा में डीप कर दी थी और लगाना, लगाती टाइम मैंने नहीं शूट नहीं करा क्योंकि बारिश बहुत भयंकर आ रही थी। दिखाती दो ब्रांच मैंने कट कर करके लेकर आई थी क्योंकि काफ़ी बड़ी बड़ी हो रही है ये, तो ये देख लीजिए और काफ़ी अच्छी चल जाएगी। और इसी में मैंने है ना जो ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें इसमें दो पौधे और हैं इसके अपराजिता के, तो फ़िलहाल मैंने इसी में लगा दी क्योंकि छोटे पौधे बहुत ज़्यादा थे। रेत मैंने इसलिए डाली थी क्योंकि कल ज़्यादा बारिश हो रही थी तो पानी बहकर निकल जाएगा इस वजह से। तो ये देखिए ये रेडी हो चुके हैं। दो तो इसके अंदर है ना जो अपराजिता की बेल है और शमी का है, और इधर से छठे नंबर पर है फ्रेंड्स ये वाला स्नेक प्लांट की कटिंग लेकर आई थी, एक जेड लेकर आई थी। ये देखिए थोड़ा ट्रेन में लेकर आते हैं तो थोड़ा टूट वूट जाती है, तो ये देख लीजिए। और ये देखिए, और ये वाला जेड है, ये भी काफ़ी अच्छा चल रहा है। और अंदर और दिखाती हूँ क्या लेके आई हूँ। तो फ्रेंड्स ड्रेसलीना का छोटा सा प्लांट था, उसमें भी, भी प्लांट्स निकलते रहते हैं, तो वो भी लेके आ चुकी हूँ। और पिंक वाला सिंगोनियम लेकर आई हूँ। और वो क्या है, थोड़ा सा मेरा ना जो मतलब उसके साथ में टूट गया था तो मैं उसको मैंने लगा दिया, दिखाती हूँ। ये वाली मनी प्लांट मैं लेके आ, आ गई हूँ और काफ़ी बढ़िया फ्रेंड्स मैं कैसे लगाई थी वो ट्रेन में मैं आप सूट करा था थोड़ा बहुत, वो आपको दिखाऊंगी। और ये देखिए पिंक वाला सिंगोनियम है, ये ड्रेस लीला है, तो दो प्लांट मेरे कोटा के अंदर है, एक ये वाला लेके आई हूँ। और देखिए ये सब मैंने डी I Y करके बनाया है, जो पेप्सी वगैरह की बोतल होती है, ये देख लीजिए।
पौधा है मेरा जो स्पाइडर प्लांट है, पहले लेके आई थी तो काफ़ी घना हो गया था और एक दिन में गई थी जिसमें भीषण गर्मी से वो झुलस के मर चुका है। तो कल तीन चार पौधे थे बेबी प्लांट्स, वो भी लेके आ गई हूँ और वो लगा दिए हैं मैंने। और फ्रेंड्स बारिश में बिल्कुल मत रखना क्योंकि बारिश में वो ख़राब हो जाएगा, ओवर वाटरिंग से बिल्कुल ख़राब होता है, ज़्यादा गर्मी से वो मर जाता है। तो फिलहाल लेके आ चुकी हूँ, दिखाती हूँ। ये देखिए स्पाइडर प्लांट के दो पप्स हैं, इसके अंदर बल्ब बन गए थे इसे, तो ये जकड़ रखा था उसमें मेरे जो क्रोटोन का प्लांट है उसके अंदर। और ये देखिए पुरानी वाली मनी प्लांट है, इसकी भी गर्मी में सूख गई थी तो ये भी अच्छे खासी से चलने लग गई है। और ये देखिए स्पाइडर प्लांट है, ये वाला सिंगोनियम मेरा ऑलरेडी था तो मैं दूसरा वाला पिंक वाला लेके आ चुकी हूँ। और ये सेंसिवर स्नेक प्लांट है। तो फ्रेंड्स इसमें से है ना जो देखिए बेबी प्लांट्स निकलते हैं, पर अभी थोड़ी ग्रोथ ऐसी है। और ये चौबीस घंटा ऑक्सीजन देता है, तो अभी तक आपने नहीं लगा तो ज़रूर लगा लीजिए। और ये देखिए ये भी कटिंग लगाई थी तो ये भी इसी तरीके से लग चुकी है। तो ये देख लीजिए कितने सारे पौधे हो गए हैं। वीडियो थोड़ा मेरा लंबा हो जाएगा क्योंकि अभी आपको मैं दिखा रही हूँ और इनको कैसा लगाया जाता है सारा वीडियो मैंने आपके साथ में शेयर कर रखा है। बस मिट्टी अच्छी होनी चाहिए अगर गमले में लगा रहे हो तो, और बस ब्लैक ड्रेन मिट्टी होनी चाहिए। अभी चल रही है बारिश तो फटाफट यहाँ का व्यू और दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स जितनी भी मक्का मैंने जो मतलब दूसरी जगह से ट्रांसप्लांट करी थी तो वो अच्छे से लग चुकी है, ये देख लीजिए। और बारिश अभी थमी हुई है। और ये देखिए आगे जाके आपको फ्लावर दिखाती हूँ, इतने मस्त मस्त फूल खिले हुए हैं, ये देखिए। और ये दो कटिंग मैंने इसकी लगाई थी, ये इसकी गुड़हल की। तो फ्रेंड्स गुड़हल की तो बहुत तरी, अच्छे तरीके से लग जाती है। और ये देखिए फूल खिले हुए हैं अच्छे खासे। और ये देखिए हर श्रृंगार का पौधा भी मेरा अब अच्छे से लग चुका है। और ये बाजरा काफ़ी सारा इकट्ठा हो रहा है, तो इसमें से कुछ निकालूंगी मैं। और इधर डाली थी मैंने मूंगफली, तो मूंगफली के कुछ पौधे निकल आ चुके हैं। तिल्ली का तो काफ़ी सारे हो गए हैं। ये देखिए मूंगफली के ऐसे पौधे होते हैं, ये वो रहे। तो देखिए देखिए ये देखिए मूंगफली के पौधे निकल चुके हैं। और ये देखिए फ्लावरों की तो बाहर आ रही है, ये देखिए। और ये पर्पल हार्ट की कटिंग लगाई थी, आगे दिखाती हूँ फ्रेंड्स आपको। ये देखिए मॉस रोज मेरे पास काफ़ी सारा कलेक्शन हो गया है। और ये झुंड में लगाते हैं तो फ्रेंड्स काफ़ी अच्छा लगता है। और इधर देखिए पानी पानी हो रहा है, फिर भी आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाती हूँ। ये देखिए बाजरा बेलपत्र में थोड़ा कीड़ा का अटैक हो रहा है, तो मैं ना इसके अंदर नीम ऑयल का स्प्रे किया था फ्रेंड्स, एक दिन में शूट नहीं कर पाई थी। आगे है देखिए, आगे भी आपको चल के दिखाती हूँ। जितनी भी मैंने वेजिटेबल वगैरह, जितने भी मैंने जो बाजरा वगैरह लगा रखा है फ्रेंड्स, इसमें कोई केमिकल नहीं है। गांव में यहाँ पर क्या बोलते हैं वाइट कलर का जो यूरिया खाद आता है वो डालते हैं, पर मैंने एक भी नहीं डाला। बिल्कुल ऑर्गेनिक तरीके से मैंने जो सब्जियाँ लगाती हूँ। आपसे कई बार मैं जब से भी मैंने ये चालू किया है तब से मैं ऑर्गेनिक ही कर रही हूँ, बिल्कुल कोई केमिकल नहीं डालती हूँ। तो आगे तक दिखाती हूँ आपको।
आगे बढ़ने से पहले वो जो कनेर का जो प्लांट लगाया था उसमें कल तो एक ही खिला था और भारी बरसात की वजह से फ्रेंड्स मैंने जो इधर आ नहीं पाई, अभी थोड़ी बरसात रुकी हुई है तो आपको पास में लिखाती हूँ। सबसे पहले तो आप सेंजन का देख लीजिए। सेंजन का पौधा काफ़ी फास्ट ग्रोथ हो रही है इसकी। ये देखिए, अब इसमें फ्लो, इसमें फली कितने टाइम में आएगी ये जो पता नहीं है। और ये इधर से देखिए, मेरी चंपा, ये डबल चांदनी का पैटर्न है। ये वाला काफ़ी कलिया, अभी सभी कलियाँ दोबारा बनेगी। और ये नींबू का प्लांट है। और अब दिखाती हूँ आपको फाइनली मैं कनेर का। ये देख लीजिए, अब इसमें एक बार फ्लावरिंग स्टार्ट होगी, साल भर इसमें फ्लावर आएँगे और सारे कलियों से भर जाएगा। ये देख लीजिए, और उधर भी चांदनी का खिला हुआ है एक, तो थोड़ा सा ये देखिए। तो फ्रेंड्स ये है कि बारिश वगैरह भी कुछ नहीं है। तो देखिए प्यारे प्यारे फूल का मिल चुका है। और ये देखिए बाजरा कितना लॉन्ग हो चुका है। और ये कटिंग वगैरह लगाई थी, सारी लग चुकी है। थोड़ा सा यहाँ पर क्या थोड़ी मिट्टी विट्टी ज़्यादा भरती है। और इसमें कुछ बाजरा वगैरह अलग से करने का विचार है। ये देखिए लिली का है और ये गुलाब का है। कल फूल खिला होगा फ्रेंड्स, मैंने नहीं इसको, पर ये कि यहाँ से पिंच कर देना चाहिए, ये पिंच कर दिया है। ये देखिए कितना अच्छा अच्छा निकल चुका है बाजरा। फ्रेंड्स कोई बेलपत्र में कीड़े काटे हो गया है तो इसमें दिन में थोड़ी सी मैं एक जैसे राख होती है चूल्हे की बानी बोलते हैं, तो उसका भी छिड़काव करूँगी, क्योंकि पत्ते काफ़ी हद तक कीड़े खा रहे हैं इसको। और मेरे चार पौधे तो देखिए कोटा में मुझे कटिंग से ही हो गए हैं, मिल चुके हैं। ये देख लीजिए, ये परसलिन और मॉस रोज़ की कटिंग मैंने वहाँ पर डाल दी थी। और ये देखिए थोड़ा पानी का भराव है। और यहाँ पर देखिए क्या प्यारे प्यारे फूल खिले हुए हैं, बड़े बिग साइज़ के। ये देख लीजिए फ्रेंड्स, सबसे पहले मेरे ही है ना जो गार्डन में बाजरा आया है, मतलब बाजरे की जो बाल बोलते हैं वो आ चुकी है, क्योंकि मैंने चिड़ियाओं को पहले से जैसे भीषण गर्मी थी तभी से मैंने ना डालना स्टार्ट कर दिया था, तो चिड़िया ने भी खा लिया था। मैं आपसे बार बार यही शेयर करती हूँ, मैं छोटी छोटी चीज़ें आपके साथ में शेयर करती हूँ। तो इसके अंदर देखिए बाल निकल चुकी है और बहुत मतलब इतना सुकून मिलता है, बहुत ज़्यादा दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये तो मिल्की की लौकी की बेल है, ये कद्दू की है, सबको मैंने ना जो कटिंग कर दी है, पिंच कर दिया है, इनका ऊपर का मुँह इसका नहीं किया फ्रेंड्स, तो इसका कर देती हूँ ताकि साइड ब्रांच निकलने लग जाएगी। और ये देखिए ये पत्ते मैंने कट कर दिए हैं। और ये देखिए फाइनली ये बाजरे की मक्का ये, ये निकल चुकी है। ये देख लीजिए कितने लंबा लंबा हो चुका है। और इधर एक चीज़ और दिखाती हूँ आपको, ये देखिए ये मक्का के भी निकल चुके हैं। तो बहुत जल्दी इसमें से मक्का के यहाँ पर साइडों से मक्का निकलेगी, तो जैसे ही आपको दिखाती जाऊँगी। और ये चोले की फली है इसके अंदर बीच बीच में। और फ्रेंड्स इधर भी काफ़ी सारा घना सारा बाजरा वगैरह हो रहा है, उसको मैं आज उखाड़ूंगी। और ये देखिए बेल वगैरह है।
ये दिखाती हूँ आपको फ्रेंड्स, थोड़ा सा बारिश इतनी भयंकर वाली हो रही है। और ये देखिए लौकी के पत्ते हैं जो कट करने हैं मुझे फटाफट से नीचे से, तभी जाके आगे बढ़ पाएँगे। और सपोर्ट लगाया नहीं है, लगा दूँगी। ये देखिए कद्दू की बेल काफ़ी बड़ी हो चुकी है, ये देखिए। और ये पता नहीं क्या है फ्रेंड्स, जो बहुत ज़्यादा घास निकला हुआ है। ये देखिए मिर्ची की पौध, अब ये बड़ी बड़ी पौधों को मैं शिफ्ट करने वाली हूँ आगे। ये देख लीजिए, आगे चलते हैं। आगे भी मैंने काफ़ी सारे बैंगन की पौध वगैरह लगा रखी है, गंवार की फली है, वो दिखाती हूँ। ये चीकू में है ना जो नई ग्रोथ स्टार्ट हो चुकी है। और ये देखिए मेरा अमरूद का पानी देखो अभी तक भरा हुआ है। और ये जितनी भी बैंगन की पौध लगाई थी सब लग चुकी है, ये देख लीजिए। और शायद ये डॉग आया है यहाँ पर, ये डॉग के पंजे पड़े हुए हैं, डॉग के पंजे नहीं है, ये है मोर के। कल मोर आया था मेरे गार्डन में, तो थोड़ी सी क्लिप मैं ज़रूर लगाऊँगी आपको। तो अभी इधर का दिखा देती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, गिलहरी ने यहाँ भी स्टार्ट कर दिया है। मक्का के जो पौधे होते हैं उनको नीचे गिरा रही है वो, देखिए। और ज़्यादा बरसात से ये चोले के जो फलियाँ हैं, मतलब ये जो बेल है थोड़ी नीचे लटक गई है। मैं सोच रही हूँ थोड़ी बड़ी होगी तब जाके इनको सपोर्ट लगा दूँगी। और ये देख लीजिए, सारी पौध शिफ्ट करी थी गंवार की फली की, तो वो लग चुकी है। आगे देखिए, आगे चलती हूँ, आपको दिखाती जाती हूँ। और जितनी भी ये खरपतवार हो रही है इनको हटाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि फ्रेंड्स ये पोषण खाते रहते हैं। ये देखिए पौधे की ग्रोथ रोक देते हैं, तो इसको हटाना भी बहुत ज़रूरी है। देख लीजिए, ये देखिए इधर भी शिफ्ट करी थी मैंने। और ये गिलहरी का कारनामा देख लीजिए, गिलहरी ने काट काट के डाल दिए हैं फ्रेंड्स, ये देखिए। और गिलकी की बेल काफ़ी अच्छी ग्रोथ हो गई है। अब देखिए इसमें फ्लावर आने लग गए हैं, तो इनमें आज ज़रूर से ज़रूर सपोर्ट ज़रूर लगाना है, तभी जाके ये बेल रह पाएगी। और ये देखिए ऊपर का मुंह पिंच मैं ज़रूर कर रही हूँ, क्योंकि पिंच करने से क्या है कि अधिक मात्रा में अपन फ्रूटिंग ले सकते हैं, साइड ब्रांच निकलने लग जाएगी। ये देखिए गुआर का हाल है और फलियाँ वगैरह है। और ये देखिए इधर काफ़ी बड़ी बड़ी चल चुकी है सेम की बेल, इसमें भी है। ये देखिए इसका सपोर्ट लगाना मुझे, ये देखिए, देखिए, देख लीजिए, देखिए, देखिए ज़्यादा बरसात से नहीं ये मेरी मक्का की पौधे फ्रेंड्स लटक चुके हैं। ये बारिश इतनी भयंकर हो रही है कि पौधे की जड़ें निकल रही है, पानी बह बह के निकल रहा है, तो मिट्टी के साथ इनकी भी कमज़ोर पड़ जाती है। तो मिट्टी का सपोर्ट भी मैं लगाऊंगी, ये देखिए। और इधर डाली थी मैंने मूंगफली, तो देखिए ये तो पहले लगा दी थी मैंने, कुछ बीज और इसी लाइन में डाले हैं। ये गिलहरी खा जाती है फ्रेंड्स, ये देखिए थोड़े थोड़े उग चुके हैं, ये देखिए।
ये हजारे के, और ये हजारे तो कटिंग से भी लग जाते हैं, पर मुझे बीज मिल चुके हैं, वो पौधे मिल गए हैं तो लगा दिए, देख लीजिए। और ये देखिए फ्रेंड्स, अभी मौसम ऐसा हो रहा है, बारिश आने की पूरी संभावना है। ये देखिए जगह जगह। और चलिए आगे चलते हैं। इधर कुछ कटिंग लगाई थी तो उनको भी दिखा देती हूँ आपको नया अपडेट, क्योंकि बारिश के अंदर जितनी भी कटिंग आप लगा सकते हो फ्लावर प्लांट की लग जाती है। तो गुड़ेल की कटिंग लग चुकी है ये वाली, मैंने दो कटिंग लगाई थी फ्रेंड्स, तो इसमें से ये वाली का तो चांस मुझे कमी लग रहा है, पर ये वाली लग चुकी है। ये देखिए अजवाइन की कटिंग लगाई थी, ये भी अच्छे से चलने लग गई है। ये लौकी की बेल है। और आ, हाँ, और देखिए फ्रेंड्स एक कटिंग इधर लगाई थी, मेरे क्या धान से निकल गया एकदम से, तो ये आज ये सपोर्ट लगाऊंगी सबके में। और ये देखिए बैंगन में काफ़ी सारे फूल आ रहे हैं, देख लीजिए, ये देखिए। और ये देखिए फ्रेंड्स बीन्स, ये कपास का पौधे हैं। फ्रेंड्स आज के वीडियो में इतना ही। अगर आज का मेरा वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार तो सब्सक्राइब कर देना। तो thank you, bye bye.